चलिए देखते हैं। तो हमारा चैप्टर है Residential Status जो चल रहा था, और आज आपका यूनियन बजट भी आया। हालांकि जिस साल फाइनल चुनाव होता है, जैसे मान लो कि हमारे पाँच साल जब गवर्नमेंट के हो जाते हैं तो जो पांचवें साल बजट आता ही नहीं है, उस टाइम हाफ बजट निकालते हैं। क्योंकि मैंने कहा था बजट कब आता है, फेब में, लेकिन ये जुलाई में आज कैसे आ गया? तो बहुत सारे मन में बच्चों के क्वेश्चन होगा, सर ये जुलाई में कैसे आया? जब गवर्नमेंट चार साल तक कंसिस्टेंसी रहती है तो वहां तो तुम फेब में ही आएगा, और पांचवें साल भी फेब में आएगा, लेकिन पांचवें साल के बाद गवर्नमेंट को पता नहीं है कि वो आगे गवर्नमेंट कंटिन्यू रहेगा या फिर नहीं रहेगा, हार गया तो हट जाएगा। तो अभी इतने सारे प्रॉमिस नहीं कर सकता पांचवें साल में कि वो प्रॉमिस क्या हो जाए, फेक हो जाए, तो इसलिए वो आधा बजट सुनाते हैं। और आधा हिस्सा उन्होंने क्या करा, आज सुनाया बजट का। तो बजट में टोटल 95 पॉइंट पे डिस्कस किया गया, जिसमें से हमारे सिलेबस के लिए कोई भी पॉइंट रेलेवेंट नहीं है, क्योंकि जो अगले साल स्टूडेंट आएंगे वो उनके लिए होगा कि इस बजट का किस तरीके से वो इस्तेमाल करेंगे, हम नहीं करने वाले अभी। चेंजेस क्या था, स्लैब रेट में चेंजेस आया, स्टैंडर्ड डिडक्शन में चेंजेस आए। मेजरली जो हमारे लिए है, स्टैंडर्ड डिडक्शन पहले पचास हजार हुआ करता था, अब पचहत्तर हजार कर दिया। स्लैब रेट के अंदर थोड़ा चेंजेस कर दिया, पहले तीन लाख तक पहले भी टैक्स नहीं देना था, अब भी टैक्स नहीं देना, लेकिन तीन से पहले छह था, अब उसको सात कर दिया गया बस। यानी गवर्नमेंट ने एक तरीके से देखा जाए तो इधर उधर करके जस्ट पब्लिक को थोड़ा सा कंफ्यूज किया। एक कैपिटल गेन चैप्टर है, जब हम पढ़ेंगे तब मैं बताऊंगा भी। पहले दस परसेंट टैक्स था, उस पर साढ़े बारह परसेंट किया, और पहले शॉर्ट टर्म कैपिटल गेन पे पंद्रह था, उसको बीस कर दिया। मतलब अल्टीमेटली अगर आप देखोगे तो कुछ कम नहीं किया गया, गवर्नमेंट ने पैसा वसूलने का जरिया अपने बढ़ाए हैं और टैक्स रेट बढ़ा दिए गए हैं। हाँ, एक था गोल्ड पे इंपोर्ट ड्यूटी खत्म कर दिया, जिसकी वजह से आज गोल्ड सस्ता हो। आज जाओगे मार्केट में, अगर कल जिसने गोल्ड लिया होगा तो उसको बहत्तर हजार रुपये के हिसाब से मिला होगा, और जो आज लेने जाएगा उसको पैंसठ हजार के हिसाब से मिल जाएगा। तो पाँच से छः हजार गोल्ड टूट गया। इंपोर्ट ड्यूटी गोल्ड पे से उन्होंने क्या करा, हटा दिया कि भाई गोल्ड पे अब इंपोर्ट ड्यूटी नहीं होगा, इसलिए सोने चांदी के भाव सस्ते होंगे। आपके टीवी, मोबाइल फोन, ये सभी चीजों के भी बजट के अकॉर्डिंग देखा जाए तो सस्ता होना चाहिए।
लेकिन टीवी, मोबाइल फ़ोन, ये सारी चीज़ें जब पहले ही जिस रेट पे कमा खरीद रहे होते हैं कस्टमर, हमेशा उसी रेट पे ही बिक रहा होता है, बहुत कम बेनिफिट मिल पाएगा। लेकिन गोल्ड तो जो रेट ट्रेड हो रहा होता है उसके हिसाब से होता है, तो वो सस्ता हो गया गोल्ड नो डाउट। तो गोल्ड में एक इन्वेस्टमेंट अपॉर्चुनिटी मिला है कि पाँच सात दस हज़ार रुपये अगर मान लो कल भी चार पाँच हज़ार रुपये नीचे आता है, साठ हज़ार के आसपास आ जाए, तो as an investment point of view दो तीन दिन तक ही रहेगा। उसके बाद मान के लो छः महीने साल भर में फिर से ये रेट दोबारा सत्तर बहत्तर पचहत्तर हो जाने हैं, तो वो एक इन्वेस्टमेंट अपॉर्चुनिटी है। तो हमारे पेपर में बहुत सारे बच्चों के माइंड में होगा कि सर आज बजट जो आया है तो हमारे क्या सिलेबस के अंदर इसका इम्पैक्ट आएगा? नहीं, आपका सिलेबस तो बहुत पहले डिज़ाइन हो चुका है, तो इस बजट से आपका सिलेबस का लेना देना नहीं है। हाँ, ये अगले साल जब बच्चे आएंगे तो मैं उनको नई वाली बातें फिर पढ़ाऊंगा, लेकिन फिर भी क्योंकि जॉब जब करने जाओगे तो मैं थोड़ा-थोड़ा बताते रहूँगा कि आने वाले टाइम में ये चीज़ें चेंजेस हो गई, थोड़ा बहुत आप नोट कर लेंगे ताकि जब जॉब वगैरह पे जाओगे तो आपको पता रहेगा कि ये चीज़ें बदल चुकी हैं। कहीं वहीं पे वहाँ पे जाने के बाद आप जो मैंने पढ़ाया है वही बोलने लगो और पता चला चेंज हो गया है, तो वो इंटरव्यू में आपका नेगेटिव इम्पैक्ट पड़ जाता है। जैसे बोला गया कि अब तीन से लेके सात लाख तक, तीन लाख से लेके सात लाख तक कोई टैक्स नहीं लगेगा, और हम अभी जो आप पढ़ रहे हैं वो तीन से छः तक, सॉरी तीन से छः तक पाँच परसेंट है, और अभी जो आज बोला गया बोला तीन से सात तक पाँच परसेंट होगा। तो इंटरव्यू में पूछा गया आपसे कि बताओ तीन से अगर छः लाख की इनकम है तो कितने परसेंट होगा, या तीन से सात लाख पे, तो आप तो मैंने जो पढ़ा है वो बोल दोगे तो फिर आप इंटरव्यू में नहीं हो पाओगे। उसको करंट डेटा चाहिए होता है, कैपिटल गेन पे टैक्स पूछ लिया, तो यही सब चीज़ें हैं। शेयर मार्केट पे क्या इम्पैक्ट पड़ेगा? <clears throat> देखो शेयर मार्केट का ये चीज़ें हमेशा ध्यान रखना, शेयर मार्केट इन फ्यूचर में बढ़ेगा। अगर आप बोलते हो कि सर खाने पीने के सामान, दाल, आटा, पेट्रोल, गाड़ी, मोबाइल फ़ोन, इन सभी चीज़ों के रेट सस्ते होंगे फ्यूचर में, तो शेयर मार्केट टूटेगा। अगर बोलते हो सर ये तो सस्ते हो ही नहीं सकते, तो फ्यूचर में तो शेयर मार्केट बढ़ना है। ये इम्पैक्ट शॉर्ट टर्म का होता है, लेकिन अभी कहा जा रहा है कि भाई शेयर मार्केट बहुत ज़्यादा एक अप स्केल पे है, कभी भी इसमें एक मेजर दस परसेंट तक की करेक्शन आ सकती है। दस परसेंट का, दस परसेंट से ज़्यादा भी हो सकता है इम्पैक्ट, करेक्शन आ सकता है कभी भी। तो अभी इन्वेस्टमेंट पॉइंट ऑफ व्यू से सही नहीं है शेयर मार्केट। जिसके शेयर मार्केट में इन्वेस्टमेंट में पैसा कमाया उसे निकालने में ही फ़ायदा रहेगा। सर residential status के आंसर भी लिख देना कैसे हैं? मैं आज मैंने जो आपको अपलोड किया है क्लास में उसके अंदर आंसर्स भी डाल दिए हैं, तो आप चेक कर सकते हो। शायद कुछ बच्चों को ना दिखा हो प्रैक्टिस क्वेश्चन के नाम से डाला है, उसमें कुछ टेन ईयर के क्वेश्चंस और कुछ, तो मैं आज प्रैक्टिस क्वेश्चन वाले को ही डिस्कस करूँगा। और अभी हाँ, मैं सोच रहा था आज Residential Status खत्म हो जाएगा, आज नहीं होगा, एक क्लास और लगेगा, क्योंकि Residential Status जो है वो अभी इंडिविजुअल का खत्म हुआ, हमें एचयूएफ का भी करना होगा, हमें कंपनी का भी करना होगा, एओपी बीओआई का भी करना पड़ेगा, सभी का करना पड़ेगा। तो अभी तो इंडिविजुअल का चल रहा है। सर Residential Status को अगर हम रिवाइज करें तो सर क्या होता है Residential Status? Residential Status को सबसे पहली चीज एक बात ये भी ध्यान रखना, Residential Status और सिटीजन दोनों क्या हैं, अलग अलग चीज है। आप Residential Status आपका कैसे होगा, अगर आप 182 डेज रह लोगे तो आपका रेजिडेंशियल, लेकिन सिटीजनशिप कैसे होगा? सिटीजनशिप लेने के दो तरीके होते हैं, हर कंट्री के नियम अलग अलग है। अब इंडिया के अंदर सिटीजनशिप अगर लेना है तो एक तो इंडिया में आपको बॉर्न होना है और आपके मम्मी पापा में से कोई एक इंडिया में बॉर्न होना चाहिए, इंडियन होना चाहिए, तब जाके आप इंडियन सिटीजन बनोगे। लेकिन ये 1982 से पहले अगर आप इंडिया में बॉर्न हो जाते थे, आपके मम्मी पापा चाहे कहीं के भी हो, तो आप इंडियन सिटीजन माने जाते थे। लेकिन थोड़ा नियम बदल दिया गया कि अगर आप इंडिया में पैदा होते हो, इंडिया में बॉर्न होते हो तो आप इंडियन सिटीजन हो, लेकिन उसके साथ साथ आपके मम्मी या पापा दोनों में से कोई एक इंडियन होना चाहिए, तभी आपको इंडियन सिटीजनशिप मिलेगा। दूसरा तरीका है कि आप इंडिया में रहने वाले मेल हो या फीमेल हो, एक दूसरे जो स्पाउस है वो शादी कर ले कोई फॉरेन, तो आपको इंडियन सिटीजनशिप मिल जाता है। तीसरा तरीका, आप बहुत दिनों तक रह रहे हो तो आपको इंडियन सिटीजनशिप मिल जाएगा। आपको अप्लाई करना पड़ेगा होम मिनिस्टर को और उनके कुछ प्रोसेस है लीगली, वो पूरा करना पड़ेगा। काफी सारे सोचते हैं कि आधार कार्ड बन गया तो इंडियन सिटीजन, नहीं भाई, अभी बहुत सारे ऐसे लोग भी होंगे जिनके आधार कार्ड तो है ही नहीं आज के डेट पे भी, तो क्या वो इंडियन सिटीजन नहीं है? वो हैं। आधार कार्ड कभी भी क्लासीफाई नहीं करेगा आपके सिटीजनशिप को। सिटीजनशिप के लिए जो कंडीशन सिटीजनशिप एक्ट में लिखा हुआ है उसी के अकॉर्डिंग चलोगे तभी आपका इंडियन सिटीजन माना जाएगा। तो सर क्या सिटीजनशिप और Residential Status दोनों अलग अलग चीजें? हाँ भाई, दोनों अलग अलग चीज है। Residential Status के लिए तो मात्र आपको एक सौ बयासी दिन रहना हो गए आप रेजिडेंट, लेकिन सिटीजनशिप के लिए आपको तो बहुत सारी चीजों को फुलफिल करना पड़ेगा तब बनोगे। अब बताओ क्या एवरी रेजिडेंशियल जो भी जिसका एवरी रेजिडेंट, मैं क्वेश्चन पूछ रहा हूं आप मुझे बताना, हर एक रेजिडेंट क्या सिटीजन हो सकता है इंडिया का? मेरा क्वेश्चन है कि हर एक रेजिडेंट, जितने भी रेजिडेंट है सभी इंडिया के सिटीजन होंगे। क्वेश्चन आता है एग्जाम में, every resident is Indian citizen.
अब रेजिडेंट होने के लिए तो नो आंसर आ गया। रेजिडेंट होने के लिए तो भैया ब्रेटली भी अगर इंडिया के अंदर एक सौ बयासी दिन घूम लेता है तो रेजिडेंट हो जाएगा, तो क्या वो इंडियन सिटीजन है? नहीं। लेकिन हर एक सिटीजन वो रेजिडेंट हो सकता है, मतलब सिटीजन रेजिडेंट हो सकता है, लेकिन हर एक रेजिडेंट सिटीजन नहीं हो सकता। और हर किसी को ना देश का एक ही सिटीजन ले सकता है। अब जैसे मान लो मैं इंडिया का सिटीजन हूं, अगर मैं भारतीय हूं तो मैं चाहूं यूएस में भी अपना सिटीजन ले लूं तो नहीं हो सकता ऐसा। अगर मैं यूएस के अंदर अपना सिटीजनशिप ग्रीन कार्ड लूंगा तो मेरी भारत की सिटीजनशिप क्या होगी, खत्म हो जाएगी, ऑटोमेटिकली खत्म हो जाएगी। तो हम दो देश के सिटीजन भी नहीं हो सकते। लेकिन कुछ एक्सेप्शन केसेस हैं, आपने सुना होगा कि ये वहाँ का भी नागरिक है, यहाँ का भी नागरिक है, तो कुछ प्रिविलेजेस दी जाती है तो उस केस में होगा। लेकिन जो लॉ कहता है, बोलता है कि भैया आपको एक ही देश की नागरिकता मिलेगी। खैर आइए हम आगे बढ़ते हैं। हमारा कॉन्सेप्ट क्या है सर, हम अभी तक क्या पढ़ चुके हैं सर? हम पढ़ चुके हैं residential status. Residential status में आपके दो कंडीशन है, एक बेसिक कंडीशन है और एक एडिशनल कंडीशन है। बेसिक कंडीशन कहता है 182 डेज कंप्लीट करो, अगर इसमें नहीं हो पा रहे तो आपको करना पड़ेगा 60 और 365 लास्ट फोर ईयर में कंप्लीट। अगर आप ये भी कंप्लीट नहीं कर पाते हो तो आप नॉन रेजिडेंट हो, अगर आप कर देते हो तो आप रेजिडेंट हो। लेकिन कुछ एक्सेप्शन केस में सिर्फ 182 डेज चलेगा, तीन केस में, इंडियन ओरिजिन, क्रू मेंबर और एम्प्लॉयमेंट शिप के लिए बाहर जाते हो। एडिशनल कंडीशन कहता है आपको दो बार रेजिडेंशियल होना पड़ेगा 10 साल में, 730 दिन कंप्लीट करना पड़ेगा पिछले सात सालों में। अगर आप बेसिक और एडिशनल दोनों कर देते हो तो आप बन जाओगे रेजिडेंट ऑर्डिनरी रेजिडेंट। इसके अलावा एक और यहाँ पे डीम्ड रेजिडेंट का कॉन्सेप्ट है कि अगर आपकी इनकम 15 लाख रुपए से ज्यादा पैसा कमा रहे हो फॉरेन इनकम को छोड़ के, और वो कहीं और टैक्स नहीं लगा हो, कहीं और टैक्स नहीं हुआ हो, जैसे कि मान लेते हैं बहुत सारी ऐसी कंट्री है जहां पे कुछ इनकम पे टैक्स है ही नहीं, जैसे आप मान लो गल्फ कंट्री बहुत सारी है जहां पे income tax होता ही नहीं है, या फिर आप मॉरिशस देख लो वहां पे भी टैक्स का इम्प्लीमेशन नहीं है। तो आपके अगर किसी कंट्री में आपने इंडिया से पैसे कमाए पंद्रह लाख रुपए से ज्यादा और कहीं इस पे ऊपर टैक्स नहीं लगा है, अगर इस पंद्रह लाख रुपए पे कहीं टैक्स लग चुका है कहीं बाहर देश में आपका, तो तो फिर आप रेजिडेंट नहीं हो। अगर कहीं दूसरे कंट्री में इस पे टैक्स आपने नहीं भरा है तो आप डीम रेजिडेंट मान लिए जाओगे सिक्स वन ए के अकॉर्डिंग। इसके बाद हमने देखा इनकम कैलकुलेट करना। इनकम के अंदर हमने क्या देखा सर, इनकम कैलकुलेट करने के अंदर क्या था कि आपका पास्ट अनटैक्स इनकम पे income tax नहीं लगेगा, एग्रीकल्चर इंडिया से income tax नहीं लगेगा, रिलेटिव से गिफ्ट लोगे income tax नहीं लगेगा, शादी पे गिफ्ट लोगे income tax नहीं लगेगा। बाकी सभी पे आपका income tax लग रहा था। अगर इंडिया से कंट्रोल हो रहा है तो दो पे टैक्स लगेगा, रेमिटेंस के केस में एक के ऊपर टैक्स लगेगा, इंडिया से पैसे कमाओगे तीनों को टैक्स देना होगा, इंडिया में रिसीव करोगे तीनों पे टैक्स देना होगा, जो कि हमने लास्ट क्लास में इसको डिस्कस भी किया था। तो कुछ एक क्वेश्चंस तो हम कर चुके हैं, आज हम प्रैक्टिकल क्वेश्चंस और भी करेंगे जो पिछले साल कई बार एग्जाम में पूछे गए हैं, उन क्वेश्चन को हम डिस्कस करने वाले हैं।
तो ये सारी चीजें हम कर चुके हैं। अब जितने भी डिस्प्ले पे क्वेश्चंस है, अगर आप बोलते हो सर इसके अंदर से कोई क्वेश्चन मेरे साथ डिस्कस कर लीजिए तो हम उसकी बात करेंगे। एक बच्चे ने बोला भी है सर ये क्वेश्चन मैं देख लूं, आप बताइए एक बार डाउट वाले क्वेश्चन पहले। आ, डाउट में कौन सा आया, कौन सा आया पता नहीं, डाउट बता दीजिए एक बार कौन सा क्वेश्चन है। और आज सेमेस्टर सिक्स का भी रिजल्ट आ चुका है, तो अब मान के चलो एसओएल का तो खैर अभी नहीं आएगा रिजल्ट, लेकिन रेगुलर वालों का बहुत जल्दी रिजल्ट आ जाएगा आपका। इस बार एसओएल ने रेगुलर से पहले रिजल्ट निकाला है। डाउट में अगर आपने प्रैक्टिस किया कोई जो डिस्प्ले पे है पॉइंट बता दो तो मैं डाउट में नंबर बता दो तो मैं कर लूंगा, नहीं तो फिर मैं सोच रहा हूं कि मैं आपको जो क्वेश्चंस कराऊं वो टेन ईयर के क्वेश्चंस करा दूं मैं। बताइए डाउट में कोई तो कह रहा था टेन ईयर वाले में है सर, होमवर्क दिया था लास्ट क्लास में, उसका आंसर डिस्कस कर दो। आप क्वेश्चन नंबर बता दो, सभी होमवर्क के आंसर ऑलरेडी पीडीएफ में है। फिर भी चलो आपने कहा डिस्कस कर दो तो मैं सिर्फ डिस्कस कर रहा हूं, मैं सॉल्यूशन नहीं कर रहा, टेन ईयर वाले का सॉल्यूशन करूंगा, ठीक है। कहता है salary income receive in India किसके लिए टैक्सेबल? तीनों के लिए, R, R O R, sorry R किसके लिए टैक्सेबल ये होगा? R O R, N O R और एन आर। किस बेसिस पे सर तीनों पे टैक्सेबल होगा? क्योंकि इंडिया से है। Income profession India but receive Germany, अब भाई पैसा भारत में कमा लिया तो तीनों के लिए taxable. Property income Uganda, Uganda Bharat में है, कहाँ है? बाहर है। Out of which 240 remitted to India, तो भाई बाहर है तो सिर्फ आर एक के लिए टैक्सेबल होगा। अब हाफ पैसे बाहर भारत में रिसीव कर लिए, फर्क ही नहीं पड़ता, रेमिटेड केस में भी एक पे ही टैक्स होता है, और फॉरेन इन इनकम है तो एक के लिए टैक्सेबल है। यहाँ पे आप अजम्पशन लोगे कि वहीं रिसीव हो रहा है, फॉरेन इनकम है। प्रॉफिट एंड बिजनेस बैंगलोर, तो बैंगलोर तो भारत में ही है तो तीनों के लिए taxable. Agriculture in Kenya, Kenya Bharat का पार्ट नहीं है तो किसके लिए टैक्सेबल होगा? और हम मानते हैं ऐसे सिचुएशन में रिसीव वहीं हो रहा है तो सिर्फ आर ओ आर पे टैक्सेबल होगा, ठीक है। Profit from business carried in Nepal, control from India, तो किसके लिए? दो के लिए टैक्सेबल होगा। बहुत सिंपल सिंपल से क्वेश्चन हैं ये, और हालांकि इसके सभी के आंसर्स मैंने डाल दिए हैं और ऐसे क्वेश्चंस आ जाएंगे। मैं टेन ईयर उठा लेता हूं, टेन ईयर के क्वेश्चन उठा लेता हूं, ठीक है, मैं सीधा टेन ईयर के क्वेश्चन उठा लेता हूं।
क्वेश्चन नंबर वन, हालांकि इसमें आंसर था लेकिन फिर भी हम देख लेते हैं क्या कह रहा है नहीं कह रहा है। 2009 में पूछा गया क्वेश्चन है। आपके क्वेश्चन एग्जाम में आए हुए हैं तो पैटर्न आप मान के चलिए कि सर ऐसा ही कुछ क्वेश्चन हमारे पेपर में पूछे जाएंगे। क्या कहता है क्वेश्चन में, mister X a foreign national not being in person Indian origin. बोलता है भैया ये इंडियन ओरिजिन नहीं है, कहीं आप सोचो इंडियन ओरिजिन हो सकता है। Comes to India first time 16/10/2020 को, visit 190 days, he furnish the following particular income earn during the previous year relevant to the assessment year 21-22। 21-22 की बात कर रहा है असेसमेंट ईयर। पुराने क्वेश्चन से पुराने डेट है, अब जो मैंने नए बनाए हैं उस पर नए डेट्स बन चुके हैं, तो हमें तो इसी डेट के हिसाब से चलना है, ठीक है। तो कहने का मतलब 190 दिन के लिए विजिट करता है। अब आता कब है, 16/10 में। तो सबसे पहले इसका Residential status चेक करेंगे कि भैया तू है क्या, उसी के बाद पता करेंगे तेरा पे टैक्स कितना लगेगा। तो compute total income mister X, तो वो आया हमें असेसमेंट ईयर 20-21 का मतलब है हमें, और 21-22 का मतलब है हमें 20 और 21 का टैक्स कैलकुलेट करना है। 20-21 का मतलब हम यहाँ डेज लिख लेते हैं, अप्रैल, मई, जून, जुलाई, अगस्त, सितंबर, अक्टूबर, नवंबर, दिसंबर, जनवरी, फरवरी, मार्च। कुछ बच्चे कहेंगे सर वैसे ही लिखा हुआ है 190 दिन, तो क्यों ये कर रहे हो कैलकुलेट, इतना टाइम क्यों लगा रहे हो दिमाग। यहाँ डेट दे रखा है, साल नहीं दे रखा कि इस साल में 190 दिन आया। अब मैं बोलूँ कि वो आया मार्च में, 190 दिन रुक के गया, समझ रहे हो बात को। तो मार्च में आके 190 दिन रुका तो इस साल में तो 30 ही दिन रुका भाई, समझे। तो जब डेट और डेज दे दे तो आपको कैलकुलेट करना पड़ेगा। अगर डेट नहीं होता, बोलता इस साल में, मतलब बोलता वो 20 और 21 में 190 दिन आया, तो हमें निश्चिंत हो जाना था भैया 190 दिन आया। तो देखो यहाँ पे कितने दिन आए, 0 0 0 0 0। कब आया था वो, अक्टूबर में 16 तारीख को, 0। अब अक्टूबर में 16 तारीख को आया, वो भी इंडिया में होगा, तो कितने हो गए हमारे 16 दिन, क्योंकि अक्टूबर में 31 होते हैं तो 16 दिन ही होंगे ना, 16 ही होंगे ना। इसके बाद नवंबर में 30, 31, 31 और फरवरी अब जो आ गया 21 आ गया तो 28 ही होगा, मार्च में 31। तो एक बार डेज काउंट कर लेते हैं साल में भैया जिस दिन से आया उस दिन से कितने डेट है, क्योंकि एग्जामिनर बड़ा चालाक है।
ये देखो कितने बने, और बच्चे ने 190 देखा रेजिडेंट और आगे बढ़ गए। ये गलती करते हैं भाई, वो 190 दिन रुका एग्री, लेकिन इसके बाद भी वो रुक ही रहा होगा, लेकिन हमें टैक्स तो इस सेशन का निकालना है। तो इसने बेसिक कंडीशन फुलफिल नहीं किया। अब दूसरा बेसिक कंडीशन फुलफिल करने के लिए 60 दिन तो है, लेकिन ये कह रहा है कि भैया ये पहली बार आया है जिंदगी में भारत, तो पिछले 4 सालों में तो 365 दिन होगा ही नहीं, कहीं से भी नहीं हो सकता। तो बेसिक कंडीशन ही पूरी नहीं करा, तो इसका Residential status हो गया एनआर, नॉन रेजिडेंट। क्या हो गया? नॉन रेजिडेंट। तो आपसे इनकम एक का पूछा गया है, मैं तीनों का निकाल देता हूं। हालाँकि वैसे आपसे पता है किसका इनकम पूछा, इसने बोला नहीं नॉन रेजिडेंट का बताओ, इसने बोला इसका बताओ, तो इसका स्टेटस क्या निकल के आया? नॉन रेजिडेंट। तो आपको बताना तो नॉन रेजिडेंट का ही है, लेकिन मैं तीनों का बता देता हूं और फिर मैं हटा दूँगा कि भैया इसका ही लेना है। ये लीजिए। चलिए, interest receive from government of India, receive outside India, तो भैया इंडिया के जमीन से हो गए ना, तो भैया आपका आर ओ आर हो चाहे एन ओ आर हो चाहे एन आर हो, हमें तो करना है इसके लिए, तो तीनों टैक्स देंगे तो 2.5 lakh. Royalty receive from foreign company outside India, बोलता है रॉयल्टी रिसीव किया है foreign company outside India. Paid know how use organisation in India. Know how क्या होता है? गुडविल के तरीके से मान लो, ठीक है ना, तो इंटेंजिबल एसेट से एक। तो royalty receive from foreign company outside India में रिसीव हुआ। कहता है paid know how use by the payer, जो कि ऑर्गेनाइजेशन कहां पे था? इंडिया में था। मतलब रिसीव फॉरेन से हुआ, royalty receive from foreign company, और लेकिन जो पेमेंट किया रॉयल्टी उसका ऑर्गेनाइजेशन कहां था? इंडिया में। यानी जो रॉयल्टी वो दे रहा था, जो रिसीव हो रहा था, वो इंडिया के वहाँ से कमाया जा रहा था रॉयल्टी। मान रॉयल्टी बेसिकली होता किस लिए? किताब वगैरह के लिए, बुक्स वगैरह के लिए, या आपकी बहुत सारी ऐसी चीजें हैं जो कि एकदम अब दूसरा नहीं है। जैसे अब लाल किले को किराए पे दे देते हैं, तो लाल किले को रॉयल्टी पे दिया जाएगा, उससे क्या लिया जाएगा? रॉयल्टी। और ज़्यादातर बुक्स वगैरह के लिए रॉयल्टी चलता है। तो रॉयल्टी इनकम कहाँ से है? वैसे तो ऑर्गेनाइजेशन इंडिया में था, तो रॉयल्टी कहाँ के लिए टैक्सेबल होगा? क्योंकि इंडिया में हो गया तो तीनों के लिए, समझे? अब income from agriculture Bhutan remitted to India, तो रेमिटेड है ना तो एक के लिए ही होगा, दैट इज तीन लाख। यानी आपसे पूछा गया था तो इसकी इनकम कितनी बन जाएगी, साढ़े तीन लाख, इसकी साढ़े तीन लाख, लेकिन इसकी बन जाएगी तीन दो पांच और छह, साढ़े छह लाख। ये क्वेश्चन में जवाब देना है, तो आने वाले क्वेश्चन इसी टाइप से करना है। अब एक बार इसके आंसर को भी पढ़ेंगे, क्योंकि मैंने कहा था आंसर लिखने का आपको तरीका भी पता होना चाहिए। डेज वगैरह तो कैलकुलेट करना ठीक है, तो आज की क्लास में हम आंसर को भी देखेंगे, देखते हैं कैसे लिखते हैं। आइए, सबसे पहले इन्होंने बताया ड्यूरिंग द प्रीवियस ईयर बीस इक्कीस, यानी बीस इक्कीस के दौरान, बीस इक्कीस के दौरान देखिए क्या लिखता है, ड्यूरिंग द प्रीवियस ईयर बीस इक्कीस mister X in Indian only, mister X is in India only एक सौ सड़सठ दिन, जो हमने भी निकाला था 167 डेज। मतलब पहले आपने ये बता दिया थ्योरी लिखते टाइम पे, आंसर लिखते टाइम पे कि भैया ये इंडिया में इतने दिन रुका था इस साल में, क्योंकि हमें टैक्स किस साल के लिए निकालना है, इस साल के लिए। आगे इसने बताया अक्टूबर, नवंबर, दिसंबर, जनवरी, फरवरी, मार्च, और उसके डेज को जैसे हमने निकाला है उसी के हिसाब से डेज को भी कर दिया गया। यानी बोला गया भैया अक्टूबर में 16 दिन, 30 दिन, जो कि हम वहां पे वैसे निकाल रहे थे ना एक एकदम रफली फॉर्मेट में, इसको थोड़ा सा सजा के लिख दिया इसने कि भैया अक्टूबर में कैसे बने एक सौ सड़सठ दिन, वो बता रहा है अक्टूबर में बना इतना, नवंबर, दिसंबर, जनवरी ऐसे। He does not satisfy any of the condition of section six one, या आप यहां पे ये लिख सकते हो he does not satisfy any of the basic condition. क्या लिख सकते हो उसके जगह पे, बेसिक कंडीशन, ठीक है ना। तो ये यहां पे बात बन गई। Therefore he will be treated as non resident. इस वजह से कहा जा सकता है कि ये क्या है, नॉन रेजिडेंट। और क्वेश्चंस के आंसर मान लो अगर 10 नंबर में आ गया तो और इलेबरेट करना है, तो he is not satisfy the any one of the basic condition. Basic condition is if at least stay in India 182 days, basic condition 2 is 60 days or 365 days preceding 4 year. If any one condition satisfy the Mr. X, he will be become resident, but he will be none of the above condition या बोथ कंडीशन में से कोई सेटिस्फाई नहीं किया तो उस वजह से इसको नॉन रेजिडेंट। मतलब होता ना एक आंसर 10 नंबर का आ गया तो उस केस के अंदर आपको थोड़ा सा बढ़ा बढ़ा के लिखना पड़ेगा। यानी जो आपको मैंने चीजें बताई हैं उन चीजों को एक थ्योरी फॉर्मेट में एक्सप्लेन कर दो। और हालांकि ये चीजें जो होती है ना 182 दिन, 365, ये थ्योरी में ही होता है लॉ में, वो तो पढ़ाया इस हिसाब से जा रहा है आपको ताकि आपको समझ में जल्दी आ जाए।
चलिए इंडियन असेसमेंट ईयर इक्कीस बाईस। अब आगे बात करते हैं सर इसके इनकम की। तो इनकम यहाँ पे निकाल दिया। अब स्टार्टिंग में क्या लिखा, computation of total income mister X for assessment year. Financial year लिखने की आवश्यकता नहीं है तो लिख दो तब भी कोई फर्क नहीं पड़ता, सिर्फ असेसमेंट ईयर लिख दो आप, और असेसमेंट ईयर को शॉर्ट फॉर्म में। तो इंटरेस्ट रॉयल्टी यहाँ पे देखो नॉट टैक्सेबल नॉन रेजिडेंट के लिए ये हो गया तीन लाख पचास हजार, बस इतना लिख के आओ। और I am sure कि ये क्वेश्चन जब आया होगा तो अगर आपके एग्जाम में ऐसा क्वेश्चन आता है तो बारह नंबर का, पहले पंद्रह नंबर का क्वेश्चन हुआ करता था तो उस टाइम पे ऐसा क्वेश्चन आया होगा तो वो दस नंबर के केस में आया होगा। लेकिन सर अगर हम इस क्वेश्चंस के आंसर को, अगर इस क्वेश्चंस के आंसर को हम ऐसे करके आते हैं, ऐसे इस फॉर्मेट में कि ये डेज वेज हमने रफली निकाल लिया और एग्जामिनर को बताया नहीं, कहीं रफ में लिख लिया और ये वाला टोटल करके निकाल लिया, बोला मैंने तो इनकम निकाल के बता दिया जो पूछा था, तो ऐसे केस में अगर ये बारह नंबर का आता है तो आपको तीन या चार नंबर मिलेंगे पेपर में। तो नॉट एक्सपेक्टेशन नहीं कर सकते कि बहुत ज्यादा नंबर मिलेंगे। income tax में बोला गया सारी चीज को एकदम डिटेल में एक्सप्लेन करो, लिख लिख के बताओ कि ऐसे ऐसे हुआ है, जो जो आपको याद आ रहा है लिख लिख के बताओ कि इस केस में ये था, इस केस में ये था, इस केस में ये था। वहां पे सेक्शन का था मेंशन, आप सेक्शन मत लिखो तब भी कोई फर्क, नंबर पे फर्क नहीं पड़ेगा, और सेक्शन लिख दो तब भी आपके नंबर ज्यादा नहीं मिलेंगे। लेकिन अगर गलत लिख दिया, वहां पे सेक्शन वन सब सेक्शन वन है, वहां पे अगर आपने सेक्शन सिक्स, आ, मैंने वन कह दिया, सेक्शन सिक्स सब सेक्शन वन था, अगर आपने सेक्शन सिक्स या सेवन लिख दिया या टेन लिख दिया तो आपको अब तीन भी नहीं मिलेंगे, आपको जीरो ही मिलेंगे फिर उस केस में, चाहे आपने सारी चीजें डिटेल में लिखा हो। सिर्फ मैं इस आंसर की बात कर रहा हूं, एक मिस्टेक कर दूं और सर वो मिस्टेक मैं क्या करूं, वो मिस्टेक वो कर दूं, क्या मैं सिर्फ एक मिस्टेक करना चाहता हूं कि यहां पे जो लिखा हुआ है ना, यहां पे इसको मैं गलती से मैं लिख दूं सेक्शन इकसठ, गलत, जीरो। सेक्शन इकसठ, सेक्शन इकसठ आ जाता है क्लबिंग ऑफ इनकम में, तो बिल्कुल अलग चैप्टर ही आ गया। सेक्शन इकसठ में तो अलग बात ही लिखा हुआ है कि कोई भी income without transfer of any assets, तो वो एसेट्स के इनकम को दोगे तो उस पर कैसे टैक्स लगेगा, ये बातें बोली गई सेक्शन इकसठ में। और आप यहाँ एग्जामिनर को बोल रहे हो सेक्शन इकसठ में ये बातें बोली गई है, मिस्टेक हो गया, ब्रैकेट लगाने में मिस्टेक हुआ ना, नंबर आपको जीरो मिलेंगे उस केस में, आप कुछ नहीं कर सकते, चाहे आप पेपर मंगा लो, कुछ कर लो, सर इतनी सी गलती हो गई, नहीं भाई, उसमें नंबर जीरो। तो मैं हर बच्चों को कहूंगा कि आपने क्या करना है, सेक्शन को नहीं लिखो, बेटर है, बहुत अच्छे से याद है तो लिख दो, कोई दिक्कत नहीं, इससे मार्क्स के ऊपर आपके इंपैक्ट नहीं आएगा। बहुत सारे बहुत बोलते हैं कि यार मैं पूरे सेक्शन लिखूंगा तो मेरे को पूरे नंबर होंगे, ऐसे नहीं होता।